पंच प्राण का आवान किया और हमारे हरीजी ने भी इसका उलेख किया इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विश्चीद भारत का बड़ा संकल्प दूसरा प्राण है गुलामी की मानचिक्ता का संपूर्ण त्यार तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर घर्व चौथा और पांच प्राण है देश की एकता एक जुड़ता और नागरी कर्तव्य आइनेस विक्रांत के निर्मान और इसकी यात्रा में हम इन सभी पांच प्राण पंच प्राणों की उर्जा को देख सकते हैं आइनेस विक्रांत इस उर्जा का जीवन संयत्र है अभी तक इस तरह के एरक्राफ केरियर केवल विक्सित देश ही बनाते थे आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विक्सित राश्ट की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है साथियों जनल परिवहन के खेत्र में भारत का बहुत गवरव मई इतिहास रहा है हमारी सम्रुद्ध विरासत रही है हमारे यहां नवकाओं और जहाजों से जुड़े स्लोकों में बताया गया है दिर्गी का तरणी ही लोला गत्वरा गामीनी तरी ही जंगाला प्लावीनी चैव धारीनी वेगीनी तथा यह हमारे सात्रों में इतना बर्र है दिर्गी का तरुणी लोला गत्वरा गामीनी जंगाला प्लावीनी धारीनी वेगीनी हमारे हां जहाजो और नौकाओं के अलग-अलग आकार और प्रकार होते थे हमारे बेदों में भी नौकाओं जहाजो और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्रा आते हैं वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्यकाल तक भारत के समुद्री सामर्थ का डंका पूरे विश्व में बज़ता था छत्रपती वीर सिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ के दम पर ऐसी नवसेना का निर्माण किया जो दुश्मनों की निंद उड़ा कर रखती थी जब अंग्रेज भारत आए तो वो भारत ये जहां जो और उनके जरिये होने वाले व्यापार की ताकत से गबराए रहते थे इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ की कमर तोड़ने का फैसला लिया इतियाद गवा है कि कैसे उस समय ब्रिटीज संसद में कानून बना कर भारतिय जहांजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंद लगाए दिये गए थे बारत के पास प्रतिबा थी अनुभाव था लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रुप से तयार नहीं थे हम कमजोर पड़े और उसके बाद गुलामी के कालखन में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे अब आज हादी के अमरित काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है उस उर्जा को फिर से जगा रहा प्यों आज 2 सितंबर 2022 की एतिहासित तारिक को इतियास बदलने वाला एक और काम हुआ है आज भारत ने गुलामी के एक निशान गुलामी के एक बोज को अपने सीने से उतार दिया है आज से भारतिय नव सेना को एक नया द्वज मिला है अब तक भारतिय नव सेना के द्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी लेकिन अब आज से छत्रपति सिवाजी महराज से प्रेरित नव सेना का नया ध्वज समंदर और आस्मान में लहर आएगा कभी रामधारी सी दिनकर्जी ने अपनी कविता में लिखा था नवीन सूर्य की नई प्रभा नवीन सूर्य की नवीन प्रभा नमो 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 स्वधंत्र भारत की द्वजा नमो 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 आज इसी द्वज बंदना के साथ मैं ये नया ध्वज नव सेना के जनक छत्रपती भीर सिवाजी महराज को समर्पित करता हूँ करता हुआ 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 है